अस्सलाम प्यारे बच्चों, आज हम चैप्टर नंबर टू करेंगे Future king. Future का मानी होता है मुस्तकबिल और king बादशाह को कहते हैं। Once there lived a glorious king with two sons. Once का मतलब होता है एक दफ़ा, लिव्ड रहता था, ग्लोरियस शानदार। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक शानदार बादशाह था जिसके दो बेटे थे। टू सन्स, दो बेटों के साथ रहता था। The king was growing old and wanted to select one prince as his heir to his throne. तो ग्रोइंग का मतलब होता है बढ़ना, ओल्ड बूढ़ा होना, वांटेड चाहता था, सिलेक्ट चुनना को कहते हैं, और प्रिंस शहजादा, हर वारिस और थ्रोन तख्त। बादशाह जो है वो बूढ़ा हो रहा था और वो चाहता था कि अपने तख्त के लिए एक शहजादे को वारिस बना दे। One day the king called his son in the backyard of his palace. Called बुलाना, बैकयार्ड पिछवाड़े पिछले से इनको कहते हैं और पैलेस महल को। एक दिन बादशाह ने अपने बेटों को अपने महल के पिछले सहन में बुलाया। He showed them two barren patches and told them to grow a garden there in three months. उसने बैरन कहते हैं बंजर ज़मीन के टुकड़े जो हैं वो अपने बेटों को दिए और उन्हें कहा कि उनमें एक बाग लगाओ। तीन महीने का उनको वक्त दिया। He also gave them two gardeners for their assistance. उसने उनको दो माली भी दिए ताकि वो उनकी मदद या मुआवनत करें। गार्डनर्स को Urdu में माली कहते हैं और असिस्टेंस मुआवनत करना। The elder one quickly ordered his gardener to bring large plants of different fruits and vegetables. जो बड़ा बेटा था उसने जल्दी से हुक्म दिया माली को कि बड़े पौधे लेके आओ मुख्तलिफ फलों के और सब्जियों के। क्विकली जल्दी से, ऑर्डर्ड हुक्म देना और वेजिटेबल्स कहते हैं सब्जियों को। The gardener told him to buy only small plants or seeds, but he snubbed and ordered him to do, to do so as directed. माली ने उसे बताया कि सिर्फ छोटे पौधे और बीज जो हैं वो ख़रीदने चाहिए, लेकिन उसने उसको डांट दिया और हुक्म दिया कि जो मैं कह रहा हूँ वैसा ही करो। स्नब्ड का मानी होता है डांटना और डायरेक्टेड हदायत देने को कहते हैं कि जो मैं तुम्हें कह रहा हूँ वैसा ही करो।
On the other hand the younger one had a meeting with his gardener. उसके बरअक्स छोटे भाई ने क्या किया कि उसने अपने माली के साथ एक मुलाकात तय की। He listened to his advice carefully and allowed him to bring fresh seed instead of small plants. उसने उसको मशवरे को एहतियात से सुना और उसको इजाज़त दी कि वो ताज़े बीज ले आए बजाय पौधों के। लिसन का मतलब होता है सुनना, अलाउड इजाज़त देना और इंस्टेड बजाय, और एडवाइस कहते हैं मशवरे को और केयरफुली एहतियात से। Within a few days, the elder, elder one's land was all green with different plants and seeds. कुछ ही दिनों में बड़े भाई की ज़मीन जो है वो सारी सब्ज़ होगी क्योंकि उसने बड़े पौधे लगाए थे फलों और सब्जियों के। Feeling satisfied with his work, he went to observe his younger brother's land. उसने वो बहुत मुतमईन था अपने काम से, वो अपने छोटे भाई की ज़मीन का मुशाहिदा करने गया। फीलिंग कहते हैं महसूस करना, सेटिस्फाइड मुतमईन, ऑब्जर्व करना कहते हैं मुशाहिदा करना। Surprisingly the younger brother's land was still plain. Surprisingly कहते हैं हैरानकुन तरीके से द जो छोटा भाई था उसकी जो ज़मीन है वो अभी बिल्कुल प्लेन यानी बिल्कुल सादा थी, उस पर कोई पौधे नहीं उगे हुए थे। नथिंग वाज ग्रोन येट, कुछ भी नहीं उगा था। He thought that the younger one must have given up. उसने सोचा कि छोटे भाई ने हिम्मत हार दी है। थॉट सोचना और गिवन अप हार मानना। And this feeling made him proud to be the king. और ये एहसास उसने फ़ख्र महसूस किया कि अगला बादशाह वही होगा। प्राउड कहते हैं फ़ख्र करने को। The younger brother really worked hard on his land. छोटे भाई ने हकीकत में अपनी ज़मीन पर बहुत मेहनत की। रियली कहते हैं हकीकत में और वर्कड हार्ड मेहनत करना। He daily watered the new saplings which were now shown out of the ground. वो रोज़ाना नई कोंपलों को पानी देता था जो कि अब ज़मीन से बाहर निकल रही थी। सैपलिंग्स कहते हैं कोंपलें, जो छोटे छोटे पौधे ज़मीन से निकलते हैं।
He took away all the harmful weeds and shrubs. उसने जितनी भी नुकसानदेह जड़ी बूटियों थी उनका सफाया किया। वीड्स एंड श्रब्स झाड़ और घास फूस जो पौधों के साथ उग जाता है उसको कहते हैं। He kept listening to his gardener's advices and with patience he completed these three months. उसने अपने मालिक के मशवरों को सुना और सब्र के साथ अपने तीन महीने पूरे किए। पेशेंस का मानी है सब्र। The elder one was least bothered about the garden. जो बड़ा भाई था उसने बिल्कुल भी अपने बाग के बारे में उसे कोई परेशानी नहीं थी, यानी उसे कोई जहमत करनी गवारा नहीं की। His misconduct with his gardener, his greed of sowing large plants, his negligence toward the harmful wild plants spoiled his whole garden. उसका बुरा सलूक उसके मालिक के साथ, उसकी उसका लालच कि उसने बड़े पौधे बोए और उसकी गफलत कि उसने अपने पौधों में से जंगली पौधों को नहीं उखाड़ा, इससे उसका सारा बाग ख़राब हो गया। मिसकंडक्ट का मानी है बुरा सलूक, ग्रीड लालच को कहते हैं, सोइंग बोना, नेग्लिजेंस गफलत, वाइल्ड जंगली, स्पॉइल्ड ख़राब होना। After three months, when the king visited both gardens, he was surprised to see his younger son's hard work. तीन महीने के बाद जब बादशाह ने दोनों बाग देखे तो वो बहुत हैरान हुआ कि अपने छोटे बेटे की मेहनत देखकर। सरप्राइज कहते हैं हैरान होना। He hugged him and crowned him as a king. उसने उसको गले लगाया और उसको ताज पहनाया बादशाह का। गले लगाना, हग करना और क्राउन ताज पहनाना। The younger son's honesty, patience, tolerance and hard work earned him the title of king, and all these qualities are needed in a king or a leader. छोटे बेटे की जो है सच्चाई, सब्र और बर्दाश्त ने उसको इस काबिल बनाया कि वो बादशाह बन सके और ये तमाम खूबियाँ जो होती हैं एक बादशाह और लीडर बनने के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। तो प्यारे बच्चों, हम Urdu और English पढ़ना सीख रहे हैं तो आप कुरान मजीद को रोज़ाना तर्जमे के साथ पढ़ें, क्योंकि जब तक हम अल्लाह की भेजी हुई हदायत को नहीं पढ़ते, समझते नहीं हैं, हम ऑनेस्टी, पेशेंस और टॉलरेंस जैसी क्वालिटीज़ अपने अंदर पैदा नहीं कर सकते। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, share करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।